हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं kanika's unboxing and reviews। आज हम लाए हैं फ्रेंड्स, क्या लाए गेस करो। हम आज लाए हैं शू रैक, हम उसकी unboxing करेंगे। चलिए फ्रेंड्स उसकी तरफ चलते हैं, हम दिखाएंगे कैसा है शू रैक।
ये पैकेट आज हमें रिसीव हुआ है flipkart से। ये है कोराइट पीपी कोलैप्सिबल वार्डरोब। ये हमें नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिला है। अब हम आपको इसकी unboxing करके दिखाएंगे। ये एक्चुअल में एक shoes rack है। ये हम पाँच, सात और दस फ्लोर तक का मंगा सकते हैं। फ्लोर का मतलब लेवल तक। हमने मंगाया है सेवन लेवल का। ये इसका इंटीरियर क्लॉथ है, यानी कि अंदर वाला कपड़ा, और ये इसकी बाहर का कवर है। ये अंदर कुछ स्टील पाइप है, ये है इसको जॉइंट करने के लिए। ये देखिए कपड़े की क्वालिटी बहुत अच्छी है, चेन भी काफ़ी अच्छी है, स्मूथ है चेन। यहाँ पर दो चेन दी हुई है। देखिए इस तरीके का ये कपड़ा है। ये एक तरफ से उल्टा है, एक तरफ से सीधा है। ये आपको एक कपड़ा मिलेगा। एक ये ऐसी बड़ी रोड है, एक ये छोटी रोड है, एक रोड है ऐसी जो कि थोड़ी सी बड़ी है छोटी वाली से। बड़ी रोड को कपड़े में दी गई जगह में डालना है। फिर दूसरी बड़ी रोड को भी दूसरी जगह पर डालना है। इस तरीके का थ्री लिंक लेना है। ये प्लास्टिक थ्री लिंक है और इसकी चारों तरफ हर होल में एक एक पाइप जाएगा। हमें करना क्या है कि ये जो पाइप है इसके अंदर लगाने से पहले इसको लगाना है और ये देखना होगा ये वाला जो हॉल है ये ऊपर की तरफ आए। इस तरीके से करके ये ऐसे लग जाएगा। और अब दूसरी तरफ भी टी प्लास्टिक लगाना है और ऐसा लगाए कि इसका हॉल भी ऊपर की तरफ रहे। ये एक पाइप तैयार हो गया है। अब दूसरा पाइप भी हम इसी तरीके से तैयार करेंगे। इसका भी ध्यान रखिए कि एक हॉल ऊपर की तरफ रहना चाहिए ताकि उसमें ऊपर वाली पाइप लगाई जा सके।
अब इन दोनों पाइपों को दो बड़े पाइपों से अब हम जोड़ देंगे, तब ये एक सेल्फ तैयार हो जाएगी, यानी कि एक लेवल तैयार हो जाएगा। अब इसको चारों तरफ़ से थोड़ा दबा कर हम इक्वल कर लेंगे और अच्छे से इसे सेट कर लेंगे ताकि ये इधर उधर ना हिले और टूटे भी ना या निकल ना जाए। हमने ये सेल्फ हमने पहले से बना के रखी है, ये छोटा पाइप है, इसको ऐसे ऊपर वाले हॉल में लगाना है। ये तीनों चारों पाइप हमने लगा दिए हैं। अब इसको हम अच्छे से टाइट कर दें। अब इसके ऊपर ये जो सेल्फ बनाई थी, अब इसको हम लगा देंगे। ये अब अच्छे से लग गई है और आप देखिए ये कितनी इजी और हल्का है उठाने में। कहीं से भी कोई भी पाइप नहीं निकल रहा। ये जो एक और सेल्फ हमने पहले से बना के रखी थी, अब हम इसको भी जॉइंट कर देंगे। हमारे पास तीन सेल्फ और है अभी, ये देखिए हम इन्हें जोड़ देंगे। अब हमने तीन और दो सेल्फ का रैक बना लिया है। अब हम इसे जॉइंट कर देंगे और पूरा सेवन लेयर का शू रैक बना लेंगे। ये देखिए हमारा सिक्स लेयर का शू रैक बनकर तैयार हो गया है और इसके नीचे हम ये लेग्स लगा रहे हैं ताकि हम इसको इधर उधर खिसका सके। ये वैसे सिक्स लेयर का है, लेकिन अब इसके ऊपर ये सेवन लेयर लगेगी। ये देखिए ऐसे लगाना है इसको। वैसे बाकी की जैसे लगाए गए थे वैसे ही सेम इसको भी लगाना है, बस इसमें क्लॉथ नहीं होगा क्योंकि इसके ऊपर इसका कवर आएगा। अब इसके बाद ये इसका कवर है जो कि इसके ऊपर हम लगा देंगे। ये इसकी चेन खोल लेंगे यहाँ से, दो चेन है इसमें। कवर की क्वालिटी भी अच्छी है। अब इसके ऊपर चेन खोल के लगाएँगे तब देखते हैं कैसा लगेगा। ये रेडी हो गया लगाने के लिए और इसको अब ठीक से एडजस्ट कर देते हैं। ये देखिए ये एडजस्ट हो गया है और कवर पूरा आ गया है। इसके अंदर दो स्ट्रिप दी गई है ताकि आप इसे रोल करके इसमें लगा सके। इस तरीके से रोल करना है, ऐसे स्ट्रिप को लगा देना है। ये इस तरीके से दिखाई देगा। आप इसे ऐसे खोलकर छोड़ सकते हैं, ऐसे चैन लगाकर कम्प्लीटली पैक करके रख सकते हैं जिससे धूल मिट्टी अंदर ना जाए।
आपको कैसा लगा फ्रेंड्स हमारा शू रैक? अच्छा लगे तो बताइए। तो और लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिए फ्रेंड्स। आप लोग हम लोग को सपोर्ट करते हैं, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे तो हमें भी खुशी मिलेगी और आप सबकी सपोर्ट मिलेगी तो और अच्छा होगा फ्रेंड्स। हम आगे और अच्छे अच्छे वीडियो आपको ला के दिखाएंगे फ्रेंड्स। अच्छा लगे कमेंट्स करना, थंब को ज़रूर दबाना और घंटी को टिंग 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 करना फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, चलिए ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। See you, bye bye friends.